अस्सलाम वालेकुम aspirants, welcome back. So as you guys know कि CSS MPT 2024 का रिज़ल्ट अनाउंस हो गया है, ठीक है, कल ही अनाउंस हुआ था। और हमें वहाँ पे जब हम FPSC की वेबसाइट पे गए तो हमें डिफरेंट लिस्ट नज़र आई। एक लिस्ट थी उन कैंडिडेट्स की जिन्होंने पास कर लिया। So first of all congratulations to all those who have passed their MPT, ठीक है। तो उसके बाद एक लिस्ट हमें नज़र आई जो फेल candidates की थी। तो आप लोगों ने भी डिसहार्ट नहीं होना है, ऑफ कोर्स आप लोगों ने अगर इस दफ़ा नहीं किया तो नेक्स्ट टाइम कर लोगे, ठीक है। It was just a bad luck, fine. उसके बाद एक और लिस्ट थी, वो थी विद हेल्ड candidates की लिस्ट। अब देखिए विद हेल्ड का मतलब होता है रिजल्ट रोक लेना। अब ये वो candidates हैं जिनका रिजल्ट FPSC ने अनाउंस ही नहीं किया, ठीक है, उन्होंने अपने पास रोक लिया। अब रोका किस लिए है, और अब अगर ये candidates के अभी तक रिज़ल्ट नहीं दे रहे तो कब देंगे, कैसे देंगे, क्या करना है नेक्स्ट, ठीक है। क्योंकि मेरी एक वीडियो पे भी यही कमेंट आ रहे थे बार बार कि मैम विदहेल्ड जो रिज़ल्ट है, जो withheld candidates की लिस्ट है, अब वो वाले स्टूडेंट क्या करें नेक्स्ट, ठीक है। सो इस वीडियो में मैं यही बताने वाली हूँ कि what to do next. और ऑल्दो uh, मेरे पास वो डॉक्यूमेंट जो है ऑलरेडी डाउनलोडेड है, सब है, लेकिन मैं चाहती हूँ कि आप लोगों को लाइव दिखाऊँ FPSC की वेबसाइट पे जाके, ताकि आप लोगों को कोई शक ना हो, क्योंकि अथेंटिक चीज़ ही मैं शेयर करती होती हूँ। चलिए मैं आप लोग को दिखाती हूँ, मोबाइल के थ्रू ही कर रही हैं। हम जाते हैं जी गूगल पे, हम जा रहे हैं FPSC की वेबसाइट पे। जी ये जी देखें FPSC हमने सर्च किया, ठीक है। अगर यहाँ पे F P S C dot G O V dot P K search करेंगे तो डायरेक्ट लैंड करेंगे। FPSC किया तो ये देखें फर्स्ट लिंक वही है। FPSC पे हमने क्लिक किया जी, ठीक है, और अभी ये हमें लेके जाएगा इसकी ओरिजिनल वेबसाइट पे। ये जी वेबसाइट आ गई हमारे सामने, ठीक है। अब ये देखें इंपॉर्टेंट अपडेट में ये जो CSS 2024 MCQ based preliminary test MPT result खोल लिया। अब देखिए ये वाली वो पूरा था जहाँ पे हमें लिस्ट मिली थी। ये देखिए टॉप पे जो है press note CSS MCQ based preliminary test MPT 2024, ये जो प्रेस नोट है ना, हमने ये डाउनलोड करना है। ये देखिए मेरे पास पहले से डाउनलोडेड है, डाउनलोड अगेन करते हैं। ये ऑलरेडी ये देखिए ऑटोमेटिकली एक पीडीएफ डाउनलोड हो गया। हम जी करते हैं इस पीडीएफ को ओपन और देखते हैं कि अब हमने नेक्स्ट क्या करना है। इस प्रेस नोट में ही आपकी सारे क्वेश्चंस का आंसर है और ये सारी बात हमें यहाँ पे पता चल जाएगी कि नेक्स्ट हमने क्या करना है। अब देखें जी, जल्दी से ये जैसे ही ओपन होता है तो मैं आप लोग को बताती हूँ। ये देखें जी, ये आ गया हमारे सामने press note C 2024 MPT press note, ठीक हो गया। It is loading, okay okay, it may take couple of seconds, so please bear with me. I don't know why is it happening like this. Okay, ये हमारे सामने आ गई जी। यहाँ पे देखें हमारे पास इस टाइम जो इम्पोर्टेंट है वो चीज़ जो हमने आ, देखनी है इस वीडियो के रिलेटेड है, वो यहाँ पे है।
ये देखें जी, ये जो फोर्थ पॉइंट है, इस पॉइंट को देखें, नेम्स ऑफ candidates, मतलब ऐसे कैंडिडेट्स का नाम whose result has been withheld, जिनका रिजल्ट रोक लिया गया है। अब क्यों रोका गया है? Due to non submission of treasury receipt, मतलब आपने वो जो ट्रेजरी रिसिप्ट यानी जो आपका चलान फॉर्म था ये टू फिफ्टी रुपीज़ का, आपने वो सबमिट ही नहीं करवाया है। और वो सबमिट नहीं करवाओगे तो एफ पी एस सी कैसे आपको रिजल्ट देगा, ठीक है। तो आप लोगों ने वो सबमिट ही नहीं करवाया है, तो इसलिए उन्होंने आपका रिजल्ट रोक लिया है। As exam fee are given as under, मतलब उनका जो है ऑफ कोर्स उनको वहाँ पे रिजल्ट रोका गया, उस लिस्ट में उनका नाम है। नेक्स्ट वो क्या कह रहे हैं, इन दिस रिगार्ड, मतलब इसमें आपने क्या करना है, such candidates in terms of rule 17(1 of CSS rules, मतलब CSS रूल्स की वैसे एक फ़ाइल जो है एफ पी एस सी की मेन वेबसाइट पे अवेलेबल होती है, तो उसके मुताबिक वो कह रहे हैं कि अब आपने क्या करना है, अ, 2019 में सबमिट रिप्रेजेंटेशन, अपनी रिप्रेजेंटेशन सबमिट करवा सकते हैं along with treasury challan of 500। अब आपको 500 का एक चलान पे करना होगा as representation fee enclosing therewithin original TR challan of rupees 250। अब आपको वो जो 250 वाला वो चलान था वो भी आपको सबमिट करवाना होगा और साथ 500 रुपये का एक और चलान भी आपको सबमिट करवाना होगा डिपॉजिटेड बिफोर क्लोजिंग डेट। मतलब ये जो बिफोर क्लोजिंग डेट, तो ये तो उस वाले चलान की बात कर रहे हैं ना जो आपने उस टाइम पे किया था, और उसके बाद साथ ये 500 का आपको एक और चलान सबमिट करवाना होगा और उसके बाद आपको ये उन्हें सेंड करना होगा। जब ये सबमिट हो जाएगा तो उसके बाद आपका रिजल्ट शो हो जाएगा। सो ये वो चीज़ है जो आपको अब नेक्स्ट करनी है। सो आई होप कि समझ आ गई है। अभी भी कोई कन्फ्यूजन है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। Thank you.